अंचाही प्रेगनेंसी को रोपने के नुकसान आज के समय में शादी के बाद अक्सर शादी शुदा कपलज माता पिता बनने में थोड़ा समय लेते हैं लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि वह अपनी सेक्सूल लाइफ एंजोई नहीं करते ऐसे में कपलज अंचाहे गर्ब से बचने के लिए अलग-अलग तरीके अपनाते हैं वहीं कई बार अगर महिलाएं प्रेगनेंट हो जाए तो अंचाहे गर्ब को रोपने के लिए बह घरेलू नुस्खों का सहारा लेती हैं मगर क्या अंचाही प्रेगनेसी को रोपने या गर्ब गिराने के लिए घरेलू नुस्खों का इस्तिमाल वाकई सही है घरेलू नुस्खे, दवायां आया जड़ी बूटियों द्वारा द्वारा प्रेगनेसी रोपना आपकी सेहत को नुकसान पहुंचा सकता है भले ही सदियों से प्रेगनेसी रोपने के लिए घरेलू नुस्खों का इस्तिमाल होता आ रहा हो लेकिन सहत के लिहाज से यह बिलकुल भी ठीक नहीं है फूकी रिपोर्ट के अनुसार हर साल करीब पचास हजार महिलाएं असुरक्षित गर्भपात के कारण अपनी जान से हाथ धो बैठती है हैरानी की बात तो यह है कि इनमें ज्यादा महिलाएं घरेलू नुस्खों के जरिये प्रेगनेंसी रोपने की कोशिश करती है वहीं, प्रेगनेंट होने के बाद घरेलू नुस्खों का इस्तिमाल तो और भी खतरनाक है क्योंकि इनके इस्तिमाल से गर्भपात नहीं हो पाता और महिला प्रेगनेंट ही रहती है अगर आप बच्चा नहीं चाहती तो खुद से दवाई या घरेलू नुस्खे ट्राइ ना करें बल्कि किसी अच्छे डॉक्टर से जाके इस बारे में बात करें अंचाही प्रेगनेंसी में फायदे मंद है ये चीज़े विटामिन सी कुछ लोगों को लगता है कि विटामिन सी भी प्रेगनेंसी रोपने में कारगार है एक्सपट की माने तो यह एक नेचुरल कॉंट्रासेप्टिव है जो प्रोजेस्ट्रॉन के प्रोडिक्शन को रोपता है साथ ही इससे इस्ट्रोजेन का प्रोडक्शन बन जाता है, जिससे अंडा नहीं बन पाता तो थोड़े हद तक यह प्रेगनेंसी रोपने के काम आ सकती है पपीता है कारगार, आपने कई बार सुना होगा कि पपीता खाने से गर्भपात हो सकता है हालां कि यह काफी हद तक सही है एक स्पट के अनुसार, इसमें पेपाइन नामक एसिड होता है जिससे मिस्कराज हो सकता है लेकिन मिस्कराज आपकी सेहत के लिए भी खत्रे की घंटी बन सकता है इसलिए इसके इस्तिमाल से पहले डॉक्टर्स से बात जरूर कर लें कब करना चाहिए उपचार अगर आपकी प्रेगनेंसी को 10 हफते हो चुके हैं तो गर्भपात के लिए कोई भी नुस्खा ना आजमाए ऐसी स्थिती में गर्भपात करने से आपकी सेहत को नुकसान हो सकता है इसलिए गर्भपात करने से पहले किसी अच्छे डॉक्टर से बात करे और इस समस्या का हल निकले इस वीडियो के सुझाव सामान्य जानकारी के लिए हैं इन सुझावों और जानकारी को किसी डॉक्टर या मेडिकल प्रोफेशनल की सलाह के तौर पर न लें किसी भी बीमारी के लक्षनों की स्थिती में डॉक्टर की सलाह जरूर लें हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें शेयर करें और हमारा हाश्मी.com चैनल सब्सक्राइब करें हन्यवाद